Good evening everyone, myself Diksha, I'm senior nursing tutor RPIIT campus Bastara Karnal. Today I have discussed about my previous topic glaucoma. So in this session I have discussed about pathophysiology of glaucoma. कैसे कैसे ग्लूकोमा आकर होता है तो सबसे पहले हम जब भी इटोलॉजी देखते हैं तो कॉजेज देखते हैं क्या क्या है उससे फाउंड होता है। तो ग्लूकोमा के हमारे बहुत सारे कॉज हो सकते हैं, एजिंग हो सकता है, ठीक है, या फिर चाइल्डहुड बच्चे को उसमें आ गया, या बूढ़ों को हो गया एजिंग में आ गया, या किसी को आई ट्रॉमा हो गया, हेडेक बहुत ज़्यादा होता है, माइग्रेन है, ठीक है, सर पेशेंट को इन सारे कारणों के साथ ग्लूकोमा कर हो सकता है। तो हमने ले लिया due to the etiological factor migraine. Migraine की वजह से क्या हो जाएगा, आइस पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, इंट्राऑक्यूलर प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाएगा। IOP is a function of production liquid aqueous humour by the ciliary process of the eye and its drainage throughout the trabecular meshwork. Then aqueous humor produced by the ciliary body and flow to the posterior chamber behind the iris. हमने पहले ही पढ़ चुके थे वीडियो में कि जो हमारा एक्वस ह्यूमर है जो फ्लूइड प्रोडक्शन करता है वो कौन करता है, बेस ऑफ the iris, ठीक है। Then वो क्या करता है, नरिश प्रोवाइड करता है आई को। Then the trabecular meshwork filter the aqueous humour such as the Schlemm's canal which is the picked up by the episcleral vessel and mixed with the blood. वो और प्रोड्यूस होता है और मिक्स होता है ब्लड के साथ। Then आगे आ जाती है क्लासिफिकेशन। तो हमारी क्या है, दो टाइप के हैं। First one congenital glaucoma, then acquired glaucoma. सबसे पहले कंजेनिटल में हमारे थ्री टाइप हैं इसके आगे, true congenital glaucoma, infantile glaucoma and juvenile glaucoma. Then acquired है हमारा, एक्वायर्ड में आ जाते हैं प्राइमरी एंड सेकेंडरी, ठीक है। प्राइमरी के भी है हमारे ओपन एंगल ग्लूकोमा और दूसरा टाइप है closure angle glaucoma. Then secondary किसी भी रीजन की वजह से वो आगे डिस्कस करके बताऊंगी। तो सबसे पहले congenital glaucoma. It is a rare disease occur when a congenital defect in the angle of the anterior chamber obstruction the outflow aqueous humor. ठीक है, ये रेयर ही होता है कंजेनिटल, ठीक है। इसमें क्या हो जाता है, जो हमारा फ्लूइड वगैरह उसके ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है। If untreated causes damage of the optic nerve, और अगर इसको ट्रीट ना करें तो क्या हो जाता है, जो ऑप्टिक नर्व है डैमेज हो जाते हैं, then blindness अकर हो जाता है। If most cases surgery is required, और मोस्ट ऑफ केसेस में इसमें सर्जरी की ज़रूरत होती है। आगे कंजेनिटल के कौन कौन से टाइप है हमारे, ट्रू कंजेनिटल ग्लूकोमा, इन्फेंटाइल और जुवनाइल। तो सबसे पहले हमारा true congenital glaucoma. It is labelled when IOP is raised during intrauterine life.
इसमें क्या हो जाता है, जो आईपी वो है वो इंक्रीज हो जाता है। कब होता है? जब बच्चा माँ के पेट में होता है, ठीक है। एंड जब चाइल्ड इज बॉर्न, जब बच्चा जन्म लेता है विद अकुलर इनलार्जमेंट, देखते हैं उसके आई की जो अकुलर है उसमें इनलार्जमेंट मिलती है। It occurrence is about forty percent of the cases. और ये कितने परसेंट पाया जाता है? Forty percent of the cases में को में देखने को मिलता है। Then infantile glaucoma, it is labelled when the disease manifest prior to the child birthday. इसमें क्या हो जाता है, जब बच्चा है ना तीन साल तक होता है तब होता है। It occur is about fifty percent of cases में ये देखने को मिलता है। देन आ जाता है हमारा juvenile glaucoma, it is labelled in the rest ten percent of the cases. ये कितने परसेंट देखने को मिलता है? टेन परसेंट ऑफ केसेस में। और ये कितने साल तक के बच्चों को डेवलप होता है, कितने लाइफ तक? Three to six year of the life. क्यों क्यों अकर होता है? क्योंकि देखो छोटा बच्चा होता है, जैसे वर्किंग है ना मदर्स हैं या फिर फैमिली नहीं है इतने मीन्स कि ध्यान दे पाए बच्चे पे, और देखो बच्चे को चुप कराने के लिए बच्चे को काम कराते हैं, हाथ में फ़ोन दे देते हैं, तो बच्चा क्या है देखने की कोशिश करता है। जल्दी स्पेक्स क्यों लग जाती है बच्चे को? उसी कारण लगती है, जिसमें क्या हो जाता है बच्चा देखने की कोशिश करेगा और इतनी जो उसकी नर्व्स वगैरह है प्रॉपर मेच्योर नहीं हुई है अभी, देन उसकी आइज़ के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, उसकी ऑप्टिक नर्व्स के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, देन ग्लूकोमा कर होता है। तो ये कितने percent of the cases? Ten percent of cases होते हैं। मोस्ट ऑफ क्या है बच्चों पे ध्यान नहीं देते हैं parents. Thank you. Thank you for the watching my video. Please like and subscribe RPIIT Academic YouTube channel. Thank you. Please continue the topic. Join my second session.